हाई फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बीएसी पार्ट वन का केमिस्ट्री का फर्स्ट पेपर बहुत सारे लोगों को रहता है कि हमारे पास केमिस्ट्री 2017 का पेपर जो हम होगा उसे सॉल्फ करेंगे तो हमारा जो नेक्स्ट एयर शल रहा है उसका इजीली ह हो जाता है सरो तो आई है आज हम बात करेंगे 2017 के हमेस्ट्री फर्स्ट पेपर की तो जह अधिक का प्र होता है वह थ्री पार्ट्स में डिवाड़ रहता है और ए बी सी सेक्शन ए भी से हमें solve करने होते हैं section A में long answer 3 long answer ठीक है 3 long answer और section B में solve करने होते हैं 5 short answer और section C में solve करने होते हैं हमें 5 objective type questions तो हम सबसे पहले बात करेंगे section A की section A में देखिए हम पर question दे रखा है describe what's atomic model explain the spectrum of hydrogen atom on the basis of it what are its limitation ठीक है and second question है इसी का हिंदी में दे रखा है आपकी मर्जी है आप हिंदी में explain करें I say English में explain करें हिंदी में है बोर के परमाडू model की विवेशना कीजिए इसके आधार पर hydrogen परमाडू के spectrum को समझाए इसकी क्या सीम आए है बोर का जो model है परमाडू model वो BSC first year से third year तक आपके काम आता है तो मेरी जो सलह है कि आप बोर का परमाडू model अभी से याद करके रखिए और बोर का परमाडू model most important question रहता है तीनों year में ओके फ्रेंट and next question है what are the quantum numbers describe the all four quantum numbers given तो quantum संख्याओं क्या होती है सभी चारो quantum संख्याओं को समझाते हुए महत वो को बताईए quantum number यह short या long BSC first year का most important question रहता है तो यह नहीं है यह 2017 में ही important है यह हर साल यह question कुछ questions ऐसे होते हैं जो हर साल हमें मिलते हैं तो उन में से है quantum number बोर का परमाडू model या फिर hydride शोडियर question शोडियर question आपको हर बार मिलती है बाई चांस नहीं आती है तो बात अलग है हुंड का नियम है ठीक है hydrogen बंध है यह questions कुछ ऐसे हैं जो हर बार फस्ति हैं तो next question है first question में से आपको first में दो option दे रखे होते हैं आपको first and second आपको एक question अटेंड करना होता है जो क्यों होता है six marks का ठीक है second question है what are hydrides hydrides किसे कहते हैं और classification देना है आपको ठीक है second question में आपको first question ये दे रखा है and second दे रखा है शोडियर समिकरण देखिए मैंने कहा था आपसे आगई शोडियर तरंग समिकरण व्यूत पत्ति कीजिए एवं महत्व बताईए तो जो शोडियर equation है यहाँ आप अच्छे से याद कीजिएगा स्वेडियर equation थर्ड एयर में भी पूछी जाती है है यह topic थर्ड एयर में भी तो आप अभी से याद करेंगे तो आपको आगे चलकर फाइदा ही होना है in third question है write short notes in this following पहला है त्रज्य अनुपात नियम मतलब radius सेकेंड है हुंट्स हुंट्स नियम मतलब हुंट लो तो देखिए यहाँ पर पस्ट है त्रज्य अनुपात सेकेंड है हुंड का अधिक्तम बहु लगी ता नियम लीथियम और मेगनेशियम के विकर्ण संबंद को समझाएए अब पेपर में कुश कोश्चन तो ऐसे आ ही जाते हैं जो अलग होते हैं बहुत ज्यादा अलग नहीं फस्ते कभी-कभी तो आप जो में टॉपिक है वो तो ज्याद कर ही सकते हैं अब बात आती है सेक्शन बी की सेक्शन बी में देखिए शॉर्ट टाइप आंसर होता है इसमें हंड्रेड वर्ट्स आपको लिखने होत हैं फर्स्ट है अर्द चालग पर एक टिपडी लिखिए ठीक है क्या है ब्राइट अशॉर्ट नोट सेमी नेक्स्ट है हाइड्रोजन बंद और इसके प्रकार हाइड्रोजन बॉन्ड एंड इट्स टाइप नेक्स्ट है आयोडीन के शारी अगणों को लिखिए ठीक है बेसिक प्रोपर्टीज ओफ आयोडीन एक्स्प्लेन द पोजीशन ओफ अक्रिये गैसों के आवर सार्णी में इस्थान की व्याख्या कीजिए नेक्स्ट है है एस टू ओ में अधिक पोलर कौन है तथा क्यूं क्यूं है कौन है ये वाले कोशन आफ फाइब रेडी कर लें तो अच्छ ये एक कोशन पूछा ही जाता है फाइब में से एक कोशन ये होता ही होता है और नेक्स्ट है आडविक और्विटल सिध्धान के आधार पर ओटू अडू की अनुचुंबा की प्रकर्ती को समझाए एच्सी एल अडू में आयनिक प्रकर्ती की प्रतीशत मात्रा ग्याद कीजिए एच्सी एल अडू की बंध दूरी 1.275 एंगल स्टॉंग तथा दुईद्रो आगूर की प्रेच्छित मान 1.03D दिया है ये एक नुमेरिक है आपको सॉल्फ परना है अगर आपको ठियोरिकल याद होता है तो नुमेरिकल पर जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती वार्न हैवर चक्र ये कोश्चन मोंस्ट इंपोर्टेंट रहता है तो वार्न हैवर चक्र आप जरूर याद कीजिए ये कोश्चन होते है जो नुमेरिक टाइप इनका कोई भरोसा नहीं होता ये कैसे आ आपको मिलते हैं 5 objective type questions जिसमें से 1st question है आग औरगन की अंतिम कक्षा में इलेक्टरॉन की संख्या होती है 2nd question है छार घातों की बहारी electronic विन्यास होता है 4th है 3rd है NACL crystal बना होता है 4th question है संत्रमण तत्व हैं कौन से हैं 5th है आनिश्चितता का सिध्धान्थ प्रतिपादित किया था तो यह थे आपका section A, B, C B, C first year chemistry first paper का अगर आपको कुछ और papers या कुछ और suggestion चाहिए तो मुझे comment box में comment करकर आप बता सकते हैं I hope आपको यह paper समझ आया होगा और पता चला होगा 2017 में कौन कौन से question आये थे और chemistry first paper में कौन कौन से important question रहते हैं Thank you so much watching for my video